Welcome to the Kumar Dev Education. अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। इसका पाठ 2 संप्रेषण की संभावनाएं एवं भ्रामक संप्रेषण और प्रभावी संप्रेषण में अंतर। प्रस्तावना। संप्रेषण सूचनाओं के आदान प्रदान की एक ऐसी विस्तृत अवधारणा है जो अपनी सहजता, सरलता के साथ अपनी सफलता व विफलता से संबंधित है। इस प्रक्रिया में दो या दो से अधिक व्यक्ति या समूह अपने भाव, विचारों, तथ्यों संबंधित जानकारी का आदान प्रदान करते हैं। संप्रेषण की प्रतिक्रिया में एक महत्वपूर्ण तथ्य ये ध्यान रखने लायक है कि इसमें संदेश या जानकारी के अर्थ, लक्ष्य एवं व्यवहार की समरूप समझ भी विकसित की जाती है। संप्रेषण मुख्य रूप से मानव संबंधों का एक ऐसा विशिष्ट उपकरण है जो लोगों को परस्पर एक दूसरे के निकट लाने या उन्हें एक दूसरे से दूर करने का कार्य करता है। संप्रेषण प्रतिक्रिया वक्ता और श्रोता दोनों से समान रूप से जुड़ी हुई है। सम्यक संप्रेषण की प्रतिक्रिया में सूचना या ज्ञान को दूसरे लोगों के साथ साझा किया जाता है। चूँकि संप्रेषण एक सचेतन प्रक्रिया है, अंत सहज की यह जिज्ञासा उठती है कि संप्रेषण की संभावनाएं क्या क्या है और साथ ही भ्रामक संप्रेषण, प्रभावी संप्रेषण में क्या अंतर है। प्रस्तुत अध्ययन सामग्री में आप संप्रेषण की संभावनाओं, ये भ्रामक संप्रेषण और प्रभावी संप्रेषण में अंतर को पढ़ेंगे। अधिगम उद्देश्य। इस अध्ययन सामग्री को पढ़कर आप संप्रेषण की संभावनाओं के विषय में जान सकेंगे। संप्रेषण में भ्रामक संप्रेषण और प्रभावी संप्रेषण में अंतर को जान सकेंगे। संप्रेषण की संभावनाओं सहित भ्रामक संप्रेषण और प्रभावी संप्रेषण की आवश्यकताओं को समझ कर इन पर परिचर्चा एवं इन पर अपनी राय दे सकेंगे। विषय, परिवेश और एवं विवेचन। मानव समाज और मानवीय समाज की सभी क्रियाएं प्रतिक्रियाएं संप्रेषण पर आधारित है। बोलने, सुनने, देखने, सोचने, पढ़ने, लिखने यानी विचार विमर्श में एक अनुमान के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति का लगभग 70% समय संप्रेषण की प्रतिक्रिया में बीतता है। संप्रेषण एक प्रतिक्रिया है, केवल संदेश नहीं। इस प्रतिक्रिया के अंतर्गत एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अपने विचारों, भावों एवं अनुभवों को साझा करता है। संप्रेषण के विचारों को विचारों के आदान प्रदान की प्रतिक्रिया। संप्रेषण का सिद्धांत ये मानक चलता है कि संप्रेषण का स्तर चाहे जो भी हो, मानव संप्रेषण में व्यक्ति सन्निहित रहता है। यह तथ्य और उल्लेखनीय है कि संप्रेषण की प्रतिक्रिया का ना तो कोई निश्चित आरंभ है और ना ही कोई अंत। संप्रेषण प्रतिक्रिया और उसके सामाजिक महत्व को दिखाते हुए यहाँ एक तथ्य ये उभर कर आता है कि संप्रेषण की संभावनाएं क्या क्या है और भ्रामक संप्रेषण और प्रभावी संप्रेषण में अंतर क्या है। संप्रेषण की संभावनाओं के स्पष्टीकरण हेतु सर्वप्रथम संप्रेषण को जानना आवश्यक है। संप्रेषण संदेशवाहक और संदेश प्राप्तकर्ता के बीच अंतर्क्रिया है। हस्तक्षेप में संप्रेषण में एक व्यक्ति संप्रेषणकर्ता सूचना को सिग्नल के रूप में संकेतबद्ध करता है जो दूसरे मनुष्य संदेश प्राप्तकर्ता के पास पहुंचते हैं। वह इस सिग्नल को संकेत मुक्त करता है और उचित विधि से प्रतिक्रिया करने में निपुण बनाता है। अमेरिकी विद्वान रेहाल्ड डी लासवेर संप्रेषण प्रतिक्रिया को व्यक्ति के विचार, व्यवहार, कार्य और तौर तरीकों को प्रभावित एवं परिवर्तित करने वाले एक सशक्त माध्यम के रूप में दिखते हैं। लासवेर के अनुसार संप्रेषण प्रतिक्रिया के वैज्ञानिक अध्ययन में निम्नलिखित बातों से संबंधित तत्व है। कौन कहता है, क्या कहता है, किस माध्यम से कहता है, किसको किसे कहता है, कितने प्रभाव से कहता है। ये संप्रेषण प्रतिक्रिया के पांचों तत्वों में गहनता से विचार करें तो हम पाते हैं कि इसका वो बना रखा अगर आप देखते हैं कौन संप्रेषण क्या कहता है, संदेश है, किस माध्यम से कहता है, संप्रेषण माध्यम है, किसको किसे संदेश ग्रहण करता है और कितने प्रभाव से कहता है, प्रभाव है। लेसवेर द्वारा प्रस्तुत संप्रेषण प्रारूप संप्रेषण क्षेत्र में बड़े ही महत्वपूर्ण माना जाता है। लासवेर के इन संप्रेषण प्रारूप का हर स्तर पर वक्ता एवं श्रोता का शोध व विश्लेषण करें तो कौन यानी स्रोत का विश्लेषण क्या कहता है, यानी संदेश की अर्धवस्तु का विश्लेषण किस माध्यम से यानी माध्यम का विश्लेषण किसको यानी श्रोता का विश्लेषण और किस प्रभाव से यानी श्रोता पर वक्ता के संदेश के प्रभाव का विश्लेषण। उपयुक्त आधार पर संप्रेषण किसी व्यक्ति या व्यक्तियों द्वारा अन्य व्यक्ति या व्यक्तियों प्रभावित कर उनके ज्ञान, मान्यताओं, संगत आचार व्यवहार में परिवर्तन का नियोजित प्रयास माना जाता है। संप्रेषण एक प्रतिक्रिया है जिससे द्वारा एक या अनेक व्यक्ति विचारों, तथ्यों, भावों या प्रभावों का आदान प्रदान इस तरह से किया जाता है जिससे कि प्रत्येक को संदेश का अर्थ, वह अभिप्राय और उसके प्रयोग को सही समझ विकसित हो सके। संप्रेषण में संप्रेषण संदेश और संदेश ग्रहीता महत्वपूर्ण होते हैं। इससे संप्रेषण संदेश की संरचना करता है, संदेश प्राप्त करता है, इस संदेश को प्राप्त कर इस संदेश की संरचना को समझता है और उसे एक अर्थ प्रदान करता है। इस तथ्य से स्पष्ट होता है कि संप्रेषण प्रतिक्रिया में एक बिंदु वक्ता से जुड़ा होता है और दूसरा श्रोता से। संदेश किसी भी माध्यम द्वारा निश्चित व्यक्ति या समूह तक संप्रेषण किया जा सकता है। इस तरह संप्रेषण प्रतिक्रिया के महत्वपूर्ण तत्व है: स्रोत, संदेश, कूट बनाना, संकेत संरचना, माध्यम, संदेश प्राप्तकर्ता और फीडबैक। इस आधार पर कहा जा सकता है कि संप्रेषण एक सामाजिक अंतःक्रियात्मक प्रतिक्रिया है। वह स्पष्ट रूप से पारस्परिक विचारों, ज्ञान, अभिवृत्तियों एवं व्यवहारों को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। यह एक द्विपक्षीय प्रतिक्रिया है किसी के अंतर्गत दो या दो से अधिक मनुष्य में परस्पर घनिष्ठ घर्षण एवं अंतःक्रिया होती है जो विचारों के आदान प्रदान को प्रोत्साहित करती है। ऐसे में संप्रेषण भावों एवं विचारों सहित ज्ञान आदि का आदान प्रदान है जो दो व्यक्तियों या समूह के माध्यम घटित होता है। लेकिन संप्रेषण और संदेश ग्रहीता के माध्यम पारस्परिक स्थिति में संदेश, अभिव्यक्ति, भाषा व उच्चारण और परिवेश आदि संप्रेषण को प्रभावित करते हैं। उपयुक्त आलोक में संप्रेषण की संभावनाओं पर बात करने में क्रम में पहले संप्रेषण के तत्वों, महत्व एवं उनकी विशेषताओं पर बात करना आवश्यक रहेगा। संप्रेषण के तत्व। संप्रेषण प्रतिक्रिया में संप्रेषण के आधारभूत तत्व तीन होते हैं: स्रोत, संप्रेषण संदेश भेजने वाला, संदेश और लक्ष्य ग्रहणी या संदेश प्राप्त करने वाला। परंतु संप्रेषण प्रतिक्रिया में जब तक माध्यम और फीडबैक की बात न की जाए तब तक संप्रेषण प्रतिक्रिया की बात पूर्ण नहीं होती। इस संप्रेषण में दो तत्व और जुड़ जाते हैं। अंत संप्रेषण प्रतिक्रिया के पांच तत्व प्रभुता में दिखाई देती है। स्रोत, संदेश, माध्यम, श्रोता, फीडबैक। संक्षेप में संप्रेषण के तत्वों का वितरण इस प्रकार है। स्रोत संप्रेषण में स्रोत संरचनक संप्रेषण वक्ता संदेश प्रतिक्रिया का आरंभिक बिंदु होता है। स्रोत उन तरीकों को निर्धारित करता है जिनसे संदेश ग्रहण करने वाला प्रभावी हो। सफल या प्रभावी संप्रेषण प्रतिक्रिया हेतु स्रोत संप्रेषण में भाषाई कौशल, सामाजिक संस्कृति, व्यवहार, अपने विषय की जानकारी सहित श्रोताओं के ज्ञान एवं स्तर का ज्ञान होना भी जरूरी है। संप्रेषण को प्रभावशाली बनाने के लिए संप्रेषण में बोलने, लिखने, पढ़ने, सुनने और तर्क करने के कौशल होने आवश्यक है। इसके अतिरिक्त संप्रेषण में स्रोत की कतिपय विशेषताएं विश्वसनीयता, विशेषज्ञता, आरक्षण, निष्पक्षता और सामाजिक प्रतिष्ठा आदि। संदेश संप्रेषण द्वारा बोले गए, लिखे या फिर संकेतित रूप से प्रस्तुत किए गए भाव संदेश है। संप्रेषण में संदेश की कुछ विशेषताएं। पहला, संप्रेषण श्रोता की आवश्यकता को ध्यान में रखकर अपने संदेश को संप्रेषित करे। दूसरा, संदेश इस तरह प्रस्तुत किया गए जाए कि श्रोता का पूरा ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर सके। तीसरा, संप्रेषण को अपने संदेश में आवश्यकता अनुसार प्रतीकों एवं चिन्हों का प्रयोग करना चाहिए ताकि श्रोता संप्रेषण के संशय को सहजता से ग्रहण कर सके। माध्यम संप्रेषण में माध्यम संबोधक और संबोधित के मध्य सेतु का कार्य करता है। संप्रेषण के अनेक माध्यम हैं जैसे बातचीत, संवाद, सामूहिक चर्चा, ईमेल, इंटरनेट, ब्लॉग, वेबसाइट और तमाम सूचना एवं संचार के माध्यम। परंतु चूँकि हर माध्यम अपने गुण दोष होते हैं, अंत संप्रेषण को ही संप्रेषण हेतु अपनी समझ से किसी भी ऐसे माध्यम का चुनाव करना होता है जो उसे संदेश को उसके लक्ष्य यानी श्रोता तक पहुंचा दे। श्रोता संदेश प्राप्त करता। संप्रेषण प्रतिक्रिया में संदेश ग्रहण करने वाला व्यक्ति श्रोता प्राप्तकर्ता ग्राही या फिर लक्ष्य कहा जाता है। ग्राहक एक अकेला व्यक्ति है, समूह या फिर पूर्ण समाज भी हो सकता है। संप्रेषण को अपने संदेश के लक्षित व्यक्ति या समूह को पहचान कर उचित माध्यम से अपना संदेश संप्रेषित करना चाहिए। यहाँ एक बात और उल्लेखनीय है कि गहरी संप्रेषण के जितना अधिक स्वरूप होगा, संप्रेषण प्रतिक्रिया के सफल होने की संभावना उसी मात्रा में बढ़ जाती है। प्रतिपुष्टि फीडबैक। संप्रेषण में श्रोता संदेश ग्रहण कर उस संदेश के प्रति कई प्रतिक्रिया करता है। ये प्रतिक्रिया ही जब संप्रेषण को मिलती है तो फीडबैक कहलाती है। कई बार संदेश प्राप्तकर्ता कोई प्रतिक्रिया नहीं करता, परंतु संप्रेषण के लिए यह भी एक फीडबैक है। फीडबैक के द्वारा संप्रेषण को यह मौका मिलता है कि वह अपने संदेश के संबंध में अपनी अगली प्रतिक्रिया को ध्यान में रखते हुए अपने संदेश में आवश्यक संशोधन या सुधार करे। प्रस्तुत फीडबैक के अभाव में कोई भी संप्रेषण निरर्थक ही होता है। यहाँ पर फीडबैक से ही यह पता चलता है कि संप्रेषण प्रतिक्रिया में संदेश को किस प्रकार व्याख्यात किया गया है। यहाँ ये उल्लेख करना भी ज़रूरी है कि यह कोई आवश्यक नहीं है कि अलग अलग लोगों तक संदेश पहुँचे तो वे उसके प्रति समान प्रतिक्रिया करें। अलग अलग श्रोता लक्ष्य होने पर उनकी प्रतिक्रिया भी संप्रेषण को अलग अलग मिल सकती है। इस फीडबैक के आधार पर ही हम कह सकते हैं कि संप्रेषण का भी पर्याय सहभागिता व साझेदारी ही संप्रेषण प्रतिक्रिया है। संप्रेषण का महत्व। संप्रेषण और उसके तत्वों से अवगत होने के बाद हम पाते हैं कि मानव जीवन में संप्रेषण का अत्यधिक महत्व है। न केवल शिक्षा एवं उत्तम के क्षेत्र में बल्कि सामाजिक जीवन में भी संप्रेषण के महत्व को निम्नलिखित नज़रिए से रेखांकित किया जा सकता है। समाज में सहयोग एवं विश्वास के विकास हेतु संप्रेषण के द्वारा समाज में परस्पर सहयोग एवं विश्वास विकसित होता है, जो सामाजिक जीवन की आधारशिला है। प्रभावी संप्रेषण के द्वारा शिक्षित अपने छात्रों में और किसी संगठन के सदस्यों के माध्यम परस्पर सहयोग एवं विश्वास का आधार होता है। निर्णय लेने और योजना बनाने के लिए संप्रेषण का महत्व इस बात से भी उजागर होता है कि संप्रेषण निर्णय लेने और योजना बनाने में मदद करता है। यदि किसी समूह संगठन में स्वास्थ्य संप्रेषण का अभाव होगा तो उसके सदस्य उचित निर्णय लेने और अपने कार्य संबंधित निर्णय लेने में गलती करेंगे। अंत किसी भी महत्वपूर्ण बात पर निर्णय लेने और उस पर योजना बनाने के लिए समुचित संप्रेषण आवश्यक है।
नेतृत्व का आधार। संप्रेषण समाज में नेतृत्व को आधार भी बनाकर करता है। समाज में नेतृत्व के तमाम कार्य नेता और जन समाज से के माध्यम स्वास्थ्य संप्रेषण के बिना असफल एवं असंभव हो जाते हैं। उद्देश्य प्राप्ति का आधार। संप्रेषण के भाव, विचारों और सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है। ये विचार और आदान प्रदान किसी न किसी निश्चित उद्देश्य को दृष्टि में रखकर किया जाता है। इससे उद्देश्य स्पष्ट हो जाते हैं और जब उद्देश्य स्पष्ट हो तो उन्हें प्राप्त करना आसमान आसमान हो जाता है। समय और शक्ति की बचत। संप्रेषण का महत्व इस तथ्य से भी प्रकट होता है कि समुचित प्रभावशाली संप्रेषण के द्वारा समय और शक्ति दोनों की बचत होती है। कार्य संतुष्टि के लिए संप्रेषण का महत्व इसलिए भी है कि इससे कार्य करने वालों के कार्य को प्रोत्साहित किया जाता है तो उन्हें अपने कार्य से संतुष्टि प्राप्त होती है। व्यवहार में परिवर्तन। संप्रेषण का उद्देश्य है व्यवहार परिवर्तन। संप्रेषण प्रतिक्रिया के संप्रेषण द्वारा पेशी तक जो भी तथ्य है सूचनाएं संप्रेषित किए जाते हैं, उनके फलस्वरूप संप्रेषी के व्यवहार में परिवर्तन होता है। यदि ऐसा नहीं होता है तो संप्रेषण अपने उद्देश्य में सफल हो कर व्यर्थ हो सिद्ध होता है। संप्रेषण की विशेषता। संप्रेषण में संदेश। संप्रेषण में संदेश ग्रहणी दोनों के माध्यम किसी उद्देश्य को लेकर संप्रेषण किया प्रतिक्रिया होती है। संप्रेषण की सफलता हेतु इसका श्रोता के लिए समर्थक होना भी आवश्यक है। संप्रेषण प्रतिक्रिया उत्प्रेषण का कार्य नहीं कर पाएगी। संप्रेषण के पक्ष संदेश के उसके अनुभव, वर्तमान व्यवहार और साथ ही भविष्य की आवश्यकता संबंधी एक रूपरेखा विद्यमान रहती है। गहरी पर संदेश के प्रभाव का मूल्यांकन भी फीडबैक के रूप में किया जाना चाहिए। उपयुक्त आधार पर अंतःक्रियात्मकता, उद्देश्यपूर्णता, सर्वव्यापकता, प्रासंगिकता, निरंतरता, समरूपता एवं संपूरकता, अर्थ हस्तांतरण और बोधगम्यता आदि संप्रेषण की कुछ प्रमुख विशेषताएं प्रकट होती है। ये तमाम विशेषताएं संप्रेषण में संबंधों को उत्पन्न करती है और संबंध संप्रेषण को उत्पन्न करते। संक्षेप में संप्रेषण की उपयुक्त विशेषताओं का विवरण इस प्रकार है।
अंतर्क्रियात्मकता। संप्रेषण की प्रतिक्रिया में वक्ता और श्रोता के रूप में एक एकाधिक व्यक्तियों, दूसरे शब्दों में वक्ता और श्रोता के माध्यम अंतर्क्रिया होती है। इसमें व्यक्तित्व, स्रोत की प्रामाणिकता यानी विश्वसनीयता, अभिव्यक्ति की प्राकृतिक संज्ञानात्मक स्थिरता या अस्थिरता आदि तत्व शामिल होते हैं। उद्देश्यपूर्णता। संप्रेषण एक सोद्देश्य प्रक्रिया है। संप्रेषणकर्ता किसी न किसी उद्देश्य से प्रेरित होकर ही अपनी बात किसी व्यक्ति या वर्ग यानी श्रोता के सामने रखता है, यानी संप्रेषण की उद्देश्यता पूर्णता कही जाती है। इसे अंतर्गत स्रोत, संदेश, माध्यम और संदेश प्राप्तकर्ता सम्मिलित रहते हैं। सर्वव्यापकता। व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी है और समाज में जीवन व्यतीत करने के लिए संप्रेषण अत्यावश्यक है। अंत संप्रेषण में सर्वव्यापकता का गुण निहित रहता है, क्योंकि संप्रेषण एक अचेतन और संत प्रक्रिया है जिसमें फलस्वरूप इसका क्षेत्र अत्यधिक विस्तृत होता है। प्रासंगिकता एक निरर्थकता। संप्रेषण की प्रासंगिकता से तात्पर्य है संप्रेषण किसी न किसी प्रसंग के अंतर्गत होता है, जैसे कसाकस या किसी विचार संगोष्ठी में, किसी कंपनी में या संस्कृति रीति रिवाजों में, किसी को नैतिक अनैतिक शिक्षा देने आदि के संदर्भ में जो और हाँ, अप्रासंगिकता की दृष्टि से संप्रेषण में एक तरह की कलावचकता रहती है। संप्रेषण के उद्देश्य एक सत्य प्रतिक्रिया से संप्रेषण में निरर्थकता का गुण भी दृष्टिगत होता है। समरूपता एवं परिपूरकता। संप्रेषण सामान्य विचारों के आदान प्रदान की एक गहरी दोहरी प्रक्रिया है। इसमें वक्ता और श्रोता परस्पर कभी श्रोता तो कभी वक्ता की भूमिका में परस्पर बदलाव होता रहता है। वक्ता और श्रोता में यदि समरूपता हो तो संप्रेषण की सफलता की संभावना बढ़ जाती है, इसलिए इसमें समरूपता और समरूपता का गुण पाया जाता है। अर्थ स्थानांतरण और बोधगम्यता। संप्रेषण में वक्ता और श्रोता के संबंध में फलस्वरूप वक्ता से श्रोता और फिर श्रोता से वक्ता के माध्यम अर्थ स्थानांतरण और बोधगम्यता का गुण भी प्रमुख रूप से उल्लेखनीय है।
संप्रेषण की उपर्युक्त विशेषताओं के आलोक में ये कहा जा सकता है कि संप्रेषण एक सतत रूप से गतिमान प्रक्रिया है जिसमें वक्ता और श्रोता के मध्य किसी न किसी रूप में अंतःसंबंध विद्यमान रहता है। एक महत्वपूर्ण बात ये ध्यान देने की है कि कुछ विद्वान संदेश को वक्ता से अधिक श्रोता से जोड़कर देखते हैं, क्योंकि अब यह माना जा रहा है कि क्या कहा जा रहा है से संदेश का अर्थ वक्ता से अधिक श्रोता का मन स्थिति, उसकी संज्ञानात्मक क्षमता, कॉग्निशन स्किल, उसकी संप्रेषण क्षमता, कम्युनिकेशन स्किल पर अधिक निर्भर करती है। अर्थ ग्रहण करते समय श्रोता का ज्ञान भंडार, मूल्य, दृष्टिकोण आदि अहम भूमिका निभाते हैं। इसलिए संप्रेषण प्रतिक्रिया में श्रोता की प्रतिक्रिया बहुत असीमित रखती है। टेरी मिलन के शब्दों में यदि कहें तो ऑल कम्युनिकेशन इन्वॉल्व्स फेथ। अंत संप्रेषण प्रतिक्रिया में श्रोता का वक्ता पर विश्वास भी अत्यावश्यक है। संप्रेषण की संभावनाएं। संप्रेषण के तत्वों, महत्व एवं विशेषताओं को जानने के बाद अब संप्रेषण की संभावनाओं पर बात करना उचित होगा। संभावना से अभिप्राय है किसी घटना या कर्म के फलस्वरूप वह स्थिति जिसमें उसके पूर्ण होने की उम्मीद हो। यहाँ संप्रेषण प्रतिक्रिया सामाजिक उद्वृत्ता को देखते हुए संप्रेषण की संभावनाओं से आश्रय है। उचित संप्रेषण के क्या क्या परिणाम मिल सकते हैं, यानी संप्रेषण की प्रतिक्रिया के बाद का अनुमान। संप्रेषण प्रतिक्रिया के फलस्वरूप जो कार्य होते हैं उनके विषय में डॉक्टर अंकित सिंह ने हेलार्ड डी लासवेर के अलावा हवाले से संप्रेषण के कार्यों को निम्नलिखित रूपों में विभाजित किया है। सूचना संदेश संग्रह एवं प्रसार, सूचना संदेश विश्लेषण, सामाजिक ज्ञान एवं मूल्यों का प्रसेशन। संक्षेप में संप्रेषण का कार्य को देखते हुए कुछ विद्वान मनोरंजन को भी संप्रेषण का कार्य के अंतर्गत गिनते हैं। इस प्रकार संप्रेषण के चार कार्य प्रमुख है। संप्रेषण की कतिपय संभावनाएं हैं। संप्रेषण एक सौहार्दीय प्रतिक्रिया है जिसमें विचारों का आदान प्रदान किसी विशिष्ट उद्देश्य का ध्यान में रखकर किया जाता है। अंत संप्रेषण की पहली संभावना यही है कि जिस उद्देश्य से समुचित संप्रेषण किया जाएगा वह प्राप्त हो सकेगा। संप्रेषण प्रतिक्रिया में श्रोता को अपने चिंतन मन द्वारा अपने संप्रेष्य संदेश को संप्रेषी के मन मस्तिष्क में उतारने के लिए उचित रीति नीति को अपना कर संदेश प्रोत्साहित करने से पहले उस सूचना, तथ्य और विचार को पहले स्वयं हृदयंगम अर्थात अपने हृदय में उतार लेना चाहिए, जिसमें कि वह उससे लाभ हानि से अच्छी तरह परिचित हो सके और फिर आत्मविश्वास से अपनी बात श्रोता के समक्ष रखे। इससे संप्रेषण के प्रभावी होने की संभावना बढ़ जाती है। संप्रेषण द्वारा संदेश को इस तरह भावमय बनाना और अभिव्यक्त करना चाहिए कि संप्रेषी को लगे कि यह संदेश उसी के लिए है और संप्रेषण उसी के हित में है। संप्रेषण की एक संभावना ये भी है कि संप्रेषण अन्य श्रोताओं की आयु, रुचि एवं स्तर के अनुभव अपने संप्रेषण माध्यम में परिवर्तन परिधान कर सकेगा। चूँकि संप्रेषण प्रतिक्रिया में अनुभवों एवं विचारों का आदान प्रदान किया जाता है, वक्ता और श्रोता में यह आदान प्रदान प्रत्यक्ष या व परोक्ष दोनों रूपों में संपन्न होता है। संक्षेपीय संदेश में अनुभव, वर्तमान व्यवहार और भविष्य की आवश्यकता निहित रहती है। अंत में दो व्यक्तियों या वर्गों या फिर संग्रह समाज में समस्या या व सतर्कता का वातावरण संप्रेषण से ही हो सकेगा। संप्रेषण प्रतिक्रिया के संदेश सूचना संग्रह एवं प्रसार निहित है। अंत इसे समाज में लोगों की सूचना या संदेश समाज के अन्य लोगों या वर्गों तक पहुंचते हैं। इस प्रकार संप्रेषण को एक संभावना ये भी बनती है कि संप्रेषण माध्यम सूचनाओं का संग्रह कर उनका प्रचार प्रसार करते। आज तकनीकी आधारित संप्रेषण माध्यमों, इंटरनेट, मेल, ब्लॉग आदि के द्वारा घर बैठा व्यक्ति उसी किसी भी सूचना को तुरंत विश्वव्यापी रूप में प्रचलित प्रसारित कर सकता है। संप्रेषण प्रतिक्रिया व्यक्ति वर्ग के समाजीकरण के एक अभिकरण एजेंट का कार्य भी करती है। संप्रेषण प्रतिक्रिया के दौरान एक ही संदेश के प्रति समाज के अलग अलग लोग अलग अलग प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं। इस प्रतिक्रिया के फलस्वरूप समाज के लोगों के उचित दृष्टिकोण के निर्माण और उसके अनुकरण में मदद मिलती है। उपयुक्त महत्वपूर्ण संभावनाओं के साथ साथ संप्रेषण के कुछ उल्लेखनीय संभावनाएं और भी है। संप्रेषण द्वारा राष्ट्रीय एकता अखंडता को बल प्रदान करने में मदद मिलती है। संप्रेषण समाज के लोगों को कार्यशील होने के लिए प्रेरणा प्रदान करता है। संप्रेषण प्रतिक्रिया के द्वारा लोगों के सोचने, समझने और सीखने और नज़रिए में भी परिवर्तन लाया जाता है। संप्रेषण जनमत को प्रभावित करने के लिए भी महत्वपूर्ण रूप से उपयोगी है। संप्रेषण प्रतिक्रिया सामाजिक विकास या सामाजिक परिवर्तन में भी उपयोगी होता है। यह समाज के नवीन विचारों एवं सिद्धांतों के प्रचार प्रसार के में भी उपयोगी है। संप्रेषण समाज की ज्वलंत समस्याओं जैसे जाति, धर्म, लिंग और पर्यावरण संरक्षण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। संप्रेषण के द्वारा समाज में व्यक्ति को अभिव्यक्ति एक व्यवहार परिवर्तन में सहयोग मिलता है। संप्रेषण समाज के लोगों के आपसी संबंधों को सुधारने में भी उपयोगी हो सकता है। संप्रेषण सामाजिक व्यवस्था को नियंत्रित, विकसित एवं स्थापित करने में भी सहायक हो सकता है।